यूनियन के पदाधिकारियों का कहना है कि कर्मचारियों के ईपीएफ में भी काफी त्रुटियाँ हैं, जिसमें एक ही यूएन नंबर पर दो मजदूरों के ईपीएफ का पैसा डाल दिया गया है, जिसके कारण मजदूर अपना पैसा नहीं निकाल पा रहे हैं और कुछ मजदूरों का बकाया वेतन भी जमा करवाने को है। सीवरमैन श्रेणी की सैलरी में वर्ष 2018 से कोई वृद्धि नहीं की गई है। वर्ष 2018 से लैब केमिस्ट और इलेक्ट्रीशियन की सैलरी भी कम कर दी गई है, जो गैर कानूनी है। इसके अलावा लालपानी प्लांट में दो मजदूरों को मानसिक रूप से प्रताड़ित किया जा रहा है और रूम रेंट के नाम पर दो हजार रुपए प्रतिमाह काटे जा रहे हैं। Water supply contract workers union Gumma का 2018 और 2019 का बकाया एरियर अभी तक नहीं दिया जा रहा है। इसके अलावा आई कार्ड, ईएसआई, छुट्टियों का कानून भी लागू नहीं किया जा रहा है और एक ही मजदूर से कई श्रेणियों का काम लिया जा रहा है, जो कि गैर कानूनी है।
हमारे जो वर्कर छुट्टी गए थे वो लोग वहीं फंस गए थे, पर हमारा जो कॉन्ट्रैक्टर है उन्होंने हमारी सैलरी काट दी गई है। उसके साथ साथ जो दो वर्कर हैं उनकी डिमोशन कर दी गई है। डिमोशन मीन्स कि वो पहले ऑपरेटर में थे, अब उनको बेलदार में ला दिया गया है, जो गैरकानूनी है अपने आप में। वो स्किल्ड आदमी है, आईटीआई होल्डर हैं। उसके साथ साथ जो ईपीएफ का मुद्दा है, जिसको हम बार बार डिस्कस कर रहे हैं, यहाँ पर यहाँ पर आते हैं, हम प्रदर्शन करते हैं। ईपीएफ में भी हमारा इससे पहले एक प्रदर्शन हुआ है। चार साल का टाइम पीरियड निकल चुका है, पर चार साल के अंदर जो कॉन्ट्रैक्टर है वो वहाँ पर जमा नहीं करवा रहे हैं हमारा ईपीएफ। ना हमारे वर्कर इतने एजुकेटेड हैं, जिसकी मैं अभी चर्चा कर रहा था कि वो इतने पढ़े लिखे नहीं हैं कि वो अपना ईपीएफ जो है वो प्रॉब्लम जो है उसको अपने आप ही शॉर्ट आउट कर दें। पर जो जमा होना चाहिए पैसा, जब जमा ही नहीं होगा तो निकलेगा कहाँ से। विभाग की तरफ से भी है, 2016 में जब तीन चार महीने जो है वो टाइम पीरियड विभाग ने खुद प्लांट चलाए थे, उसमें कॉन्ट्रैक्टर नहीं था कोई, उसका जो पैसा है वो पार जमा हो गया है, पर ईसीआर नहीं जा गई है। ईसीआर अगर गई है तो ईपीएफ की तरफ से त्रुटि है कि वो हमारे खातों में पैसे नहीं डाल रहे हैं, जिसकी वजह से हमारे वर्कर को बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है। क्योंकि हमारा जो वर्कर है वो हैंड टू माउथ है, उसकी सैलरी आएगी और उससे उसका परिवार चलेगा, उसकी जो शादियां हैं या जीना मरना जो भी है वो सब सैलरी के ऊपर ही डिपेंडेंट है। तो ईपीएफ एक बहुत बड़ी समस्या है। हम चाहते हैं कि हमारा जो ईपीएफ है प्रॉपरली वो सारा स्मूथ हो, जितना भी उसमें किसी भी कॉन्ट्रैक्टर के थ्रू हो, वो हमारे विभाग की जिम्मेवारी है, क्योंकि हम विभाग के पास काम करते हैं। हम ठेकेदारों के तो वर्कर हैं, पर हम काम विभाग का कर रहे हैं, इसलिए विभाग की जिम्मेवारी है कि वो ठेकेदारों के ऊपर नकेल कसे और जितने भी हमारा ये त्रुटियां हैं वो ईसीआर से रिलेटेड हो या पैसे नहीं जमा हुए हैं वो सब जो है वो देखें वहाँ पर।